वेलकम दोस्तों, मैं धीरज Centum Academy की तरफ से आप सबका स्वागत करता हूं। तो आज हम दोस्तों डिस्कस करेंगे एक वीक Dibasic एसिड का जो आयनिक इक्विलिब्रियम होता है, किस तरह से होता है और कैसे हम उसका पीएच निकालते हैं। ऑलराइट, तो फटाफट दोस्तों चलते हैं हम टॉपिक की तरफ। तो हम लोग एक Weak Dibasic एसिड के, के बारे में समझेंगे। ऑलराइट, तो Dibasic एसिड के पास दो हाइड्रोजन रहते हैं, तो H two A इस तरह से रहेगा Dibasic एसिड। ऑलराइट, ये पहला जो इक्विलिब्रियम है दोस्तों वो कुछ इस तरह से बनाएगा, H A minus plus H plus, ठीक। फिर उसके बाद एक और इक्विलिब्रियम होगा दोस्तों, एच ए माइनस यहां पर A two minus plus H plus देगा। ओके, तो एक चीज जो आपको सबको एक तरह से समझ में आनी चाहिए, पूरे चैप्टर की एक कॉमन एक थीम होती है दोस्तों, ये आपको ये समझना है कि जितने भी आयंस है दोस्तों ये सबके साथ एक साथ एग्जिस्ट करते हैं एक फ्लास्क में। आप समझ लीजिए कि सारे आयंस हैं, ओके, और उस फ्लास्क के अंदर मल्टीपल इक्विलिब्रियम्स हो सकते हैं। आप ये Dibasic एसिड ही ले लीजिए, यहां पर आप देख रहे हैं कि दो इक्विलिब्रियम साइमल्टेनियसली एग्जिस्ट कर रहे हैं, ऑलराइट, और यहां पे आप देखेंगे कि एक जो आयन है H plus, वो इन दोनों इक्विलिब्रियम में कॉमन है, ऑलराइट। तो ऐसा नहीं है कि आप इसके जो H plus है इसका कॉन्सेंट्रेशन अलग ले लेंगे और इस इक्विलिब्रियम का जो H plus concentration है इसको अलग लेंगे। सेम H plus है दोस्तों, और वही कॉन्सेंट्रेशन पहला इक्विलिब्रियम भी किए हुए है और वही H plus दूसरा इक्विलिब्रियम भी क्रिएट करने में हेल्प कर रहा है। ओके, तो यहाँ पे साइमल्टेनियस इक्विलिब्रियम है। इसी तरह से एक और इक्विलिब्रियम यहाँ पर है वाटर का, राइट, वाटर का इक्विलिब्रियम है H two O, water का इक्विलिब्रियम है दोस्तों H two O giving H plus plus O H minus. Okay, तीन इक्विलिब्रियम है इस फ्लास्क के अंदर अगर मैं Dibasic एसिड यहाँ पे डालता हूँ। ऑलराइट, ये जो इक्विलिब्रियम है दोस्तों इसको हम मोस्टली इग्नोर कर देते हैं अनटिल एंड अनलेस आपको H plus का कॉन्सेंट्रेशन यहाँ एसिड से around less than ten to power six molar मिलेगा। ओके, अगर आपका H plus का कॉन्सेंट्रेशन इन दोनों को कंसीडर करके ही टेन टू माइनस सिक्स आ रहा है तो आपको इसको कंसीडर करने की जरूरत नहीं है। ऑलराइट, तो हम ये मान के चलते हैं कि हमारा जो H plus concentration है वो टेन टू माइनस सिक्स से ज्यादा है और जो आपका पीएच है वो सिक्स और सिक्स से कम है। ऑलराइट, तो इसलिए हम वाटर का इक्विलिब्रियम कंसीडर नहीं भी करेंगे तो चलेगा। ओके, तो मैं इसको इरेज कर देता हूँ। ऑलराइट, अभी जो पहला इक्विलिब्रियम है दोस्तों इसका इक्विलिब्रियम कांस्टेंट मान लेते हैं के ए वन है और दूसरे का मान लेते हैं के ए टू है। फाइन, तो initially at t equal to zero, मैं इसको थोड़ा नीचे ले लेता हूं। Initially at t equal to zero इसका कॉन्सेंट्रेशन मान लेते हैं सी है, ये जीरो था, ये जीरो था।
अब डिग्री ऑफ डिसोसिएशन पहला रिएक्शन का हम मान लेते हैं अल्फा वन, तो C one minus alpha one, ये हो गया आपका सी अल्फा वन और ये आपका हो गया सी अल्फा वन। अब जैसे कि मैंने आपको बोला कि ये H प्लस और ये H प्लस अलग अलग नहीं है, तो जैसे ही आपने ऊपर सी अल्फा वन लिखा, यहां पर भी आपको सी अल्फा वन लिख देना है, और H A minus at the start C alpha one है यहाँ पे, और इधर पे ए टू माइनस जीरो है। ओके, अब ये भी डिसोशिएट होगा, अभी सी अल्फा वन कॉन्सेंट्रेशन है वहां से डिसोशिएट होगा, तो सेकंड डिसोसिएशन कांस्टेंट हम मान लेते हैं अल्फा टू है, यहां पर आएगा सी अल्फा वन अल्फा टू, अब यहां C alpha one plus C alpha one alpha two आ गया, राइट। अब यहां पे जैसे ही आपने plus C alpha one alpha two लिखा, यहां पर भी आपको C alpha one alpha two लिख देना है। तो H प्लस का कॉन्सेंट्रेशन आप देख पा रहे होंगे दोनों रिएक्शन में सेम है, क्योंकि भाई सेम H प्लस ही है जो दोनों जगह इक्विलिब्रियम अटेन करने में हेल्प करता है। ओके, अब इसकी हम लोग रिएक्शन लिख लेते हैं। पहला जो इक्विलिब्रियम कांस्टेंट आपका जो के ए वन है वो क्या होगा दोस्तों, concentration of H plus, concentration of O H, sorry, concentration of H plus into concentration of H A minus divided by concentration of H two A. Okay, तो आपका जो के ए वन निकल के आएगा दोस्तों वो C alpha one multiplied by C alpha one one plus alpha two है। ये आप खुद से करके देख लीजिएगा तो बेटर रहेगा इसमें calculation wise, C into one minus alpha one. Okay, दूसरे में इक्विलिब्रियम कांस्टेंट के ए टू लिखेंगे, यहां पर आएगा आपका दोस्तों C alpha one alpha two, C alpha one one plus alpha two, मैं इस चीज को C alpha one into one plus alpha two लिख रहा हूं, divided by C alpha one one minus alpha two. Okay, तो इस तरह से अपने पास दो इक्वेशन आ गई हैं, एक इक्वेशन ये है और एक इक्वेशन ये है। ऑलराइट, अब यहां पर आप देख पा रहे होंगे कि आपको बस अल्फा वन और अल्फा टू की वैल्यू चाहिए, राइट। आपके पास दो इक्वेशन है और अल्फा वन अल्फा टू दो वेरिएबल है, तो आप सॉल्व कर लीजिए, आपको आंसर मिल जाएगा। लेकिन यहां पर हमें कुछ कॉमन ट्रिक्स यूज करनी होती हैं आयनिक इक्विलिब्रियम में, just to make the calculation simpler. Okay, जैसे कि मैं अगर बोलूं यहाँ पे कि वन लाख, अगर मेरे पास वन लाख अमाउंट है plus point zero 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 one, अब मैं इसको ऐड करने की यहाँ पे कोई जरूरत नहीं है क्योंकि ये जो नंबर है इससे काफी कम है, तो मैं इसको इग्नोर कर सकता हूँ, राइट। तो ये रफली वन लाख ही होगा, ठीक है। उसी तरह से हम लोग यहाँ पर कुछ अजम्पशन लेंगे और चीजें अप्रोक्सीमेट करने की कोशिश करेंगे ताकि हमारी जो कैलकुलेशन है वो सिंप्लीफाई हो जाए। अब जो प्रॉब्लम बच्चे फेस करते हैं इस चैप्टर में वो ये होता है कि कहीं पे भी लिखा नहीं होता है कि आपको ये अप्रोक्सीमेशन करना है, ये एज्यूम्ड होता है। एज्यूम कैसे होता है भाई, अगर मैंने आपको जैसे बोल दिया फॉर एग्जांपल physics में यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट है, उसमें आप एज्यूम कर लेते हो कि जो दो स्लिट से रेज आ रही हैं वो पैरेलल है और कैपिटल डी क्योंकि बहुत बड़ा है वो अलग से लिखा नहीं रहता है। इसी तरह से दोस्तों इस यहां पर जब भी लिखेंगे हम वीक एसिड या वीक Dibasic एसिड, इसका कुछ अजम्पशन उसके साथ उस क्योंकि वो वीक एसिड है उसके साथ वो ऑटोमेटिकली आ जाता है। ऑलराइट, अब यहां पर दोस्तों अगर आप रिएक्शन देखेंगे, यहाँ पर जब आप रिएक्शन देखेंगे तो आप क्लियरली यहाँ पे ये मेक आउट कर पा रहे होंगे कि ये जो एच टू ओ है, एच टू ए है, ये इजी डिसोशिएट हो जाएगा। हालाँकि वीक है, पूरी तरह से डिसोशिएट नहीं होगा, लेकिन comparative to H A minus ये आराम से डिसोशिएट होगा। लेकिन एच ए माइनस अपने अंदर से एच प्लस निकालने में इसको बहुत दिक्कत होगी, क्योंकि खुद भी एक नेगेटिव चार्ज है और नेगेटिव चार्ज चाहेगा कि मैं न्यूट्रलाइज हो जाऊँ, लेकिन यहाँ पर एच प्लस और निकल गया तो वो ए टू माइनस हो गया, राइट। तो नेचुरली के ए टू जो है के ए वन से काफी कम होगा ऐसे ही। और, और तो और दोस्तों, ये जो H plus आएगा ये कॉमन आयन इफेक्ट शो करेगा, यानी कि इसका जो कॉन्सेंट्रेशन है, क्योंकि ये H plus common है दोनों रिएक्शन में, तो अगर मैं इसका कॉन्सेंट्रेशन बढ़ा देता हूँ तो रिएक्शन पीछे की तरफ भागेगी। तो पहले ही के ए टू इतना कम है और कॉमन आयन भी है यहाँ पर, उसकी वजह से जो ये इस रिएक्शन की वजह से जो H plus बनेगा, दूसरे रिएक्शन की वजह से जो H plus बनेगा वो बहुत कम होगा। ओके, तो इसलिए हम मान के चलते हैं कि जो अल्फा टू है it's very very less. Okay, तो अल्फा टू बहुत कम है, alpha two is close to zero, so one minus alpha two is रफली equal to one, one plus alpha two this is also रफली क्लोज टू वन। ओके, और यहाँ पर एक स्टेप आगे बढ़ के, क्योंकि ये वीक एसिड है, कितना भी आ, मतलब पहला जो रिएक्शन है कितना भी तेज क्यों ना हो दूसरे वाले रिएक्शन से, बट फिर भी है तो ये वीक एसिड ही। तो हम लोग यहाँ पर ये मान के चलते हैं कि अल्फा वन जो है वो लेस देन पॉइंट वन है, और अगर नहीं है तो हमको पता लग जाएगा। अल्फा वन अगर लेस देन पॉइंट वन है तो हम लोग लिख सकते हैं one minus alpha one is also close to one and one plus alpha one is also close to one. तो यहाँ पर आप देखेंगे ढेर सारे अप्रोक्सीमेशन है, ये आपको बेसिकली, अ, याद रखने होंगे, तो यहाँ पर और कोई उपाय आपके पास नहीं है। तो के ए वन यहाँ पर ये आया, सी और सी चला गया दोस्तों, और आप देखेंगे के ए वन सीधे सीधे यहाँ पर निकल आता है सी अल्फा वन स्क्वायर, और जो के ए टू की वैल्यू है दोस्तों, यहाँ पर आप देखेंगे C alpha one C alpha one गया, वन माइनस अल्फा टू वन हो गया, वन प्लस अल्फा टू वन हो गया, तो K A one K A two sorry हो गया C alpha one alpha two. Okay, अब इन दोनों इक्वेशन आप देखेंगे बहुत ही सिंपल हो गई इक्वेशन, हालाँकि आपने काफी ज्यादा अप्रोक्सीमेशन की है, बट ये वैलिड अप्रोक्सीमेशन है क्योंकि हम एक वीक एसिड के बारे में बात कर रहे हैं। अल्फा वन में आप डिबेट कर सकते हैं कि ये भाई पॉइंट वन से थोड़ा सा बड़ा हो गया तो क्या होगा, बड़ा हो गया तो आप वन माइनस अल्फा वन वन के बराबर नहीं ले सकते हैं, वन प्लस अल्फा वन भी वन के बराबर नहीं ले सकते, तो आपकी ये अप्रोक्सीमेशन वैलिड नहीं रहेगी, लेकिन अल्फा टू वाली अप्रोक्सीमेशन आपकी वैलिड रहेगी। ओके, तो यहाँ से आपका आ जाएगा दोस्तों अल्फा वन आ जाएगा root over K A one by C. तो जो कॉन्सेंट्रेशन ऑफ एच प्लस है वो क्या है, C alpha one plus C alpha one alpha two, यही लिखा था हमने रिएक्शन में। तो भाई अल्फा टू तो बहुत कम है, तो ये हम इग्नोर कर देते हैं। तो कॉन्सेंट्रेशन ऑफ एच प्लस दोस्तों ये आ जाएगी root over C K A one. Okay, और अगर आप दोनों तरफ नेगेटिव लॉग ले लेंगे तो आपको मिल जाएगा pH is equal to half of P K A one minus log of C. Okay, इस तरह से आप पीएच निकाल सकते हैं। ऑलराइट, यहां पर आप थोड़ा सा चेक कर लीजिएगा, ये जो अल्फा वन आपका आएगा, जो भी वैल्यू गिवन होगी के ए वन और सी की, alpha one should be less than point one. Okay, अब अगर मैं पूछूं यहां पर दोस्तों कि concentration of A two minus क्या होगी, आप सिंपली जाएंगे अपने रिएक्शन बोर्ड के पास और यहां देखेंगे कि concentration of A two minus is C alpha one alpha two, जो कि के ए टू के बराबर है। तो इस तरह से दोस्तों आप concentration of A two minus निकाल सकते हैं और पीएच भी निकाल सकते हैं। Okay, so thanks for watching the video. मैं इसी तरह से छोटे-छोटे वीडियो बनाने की सोच रहा हूं और मैं आपको अलग-अलग कॉन्सेप्ट के डिफरेंट डिफरेंट वीडियोस बना के शो करता रहूंगा। Thank you.